सबसे पहले आपने अपने ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और सर्च बार में सर्च करना है voter id card या voter card. जैसे ही आप इसको सर्च करेंगे तो आपके पास टॉप पर सर्च होकर वेबसाइट आएगी, जो कि nvsp यानी कि national voter service portal है। इसको ओपन करेंगे। जैसे ही ओपन होगी तो लॉगिन या रजिस्टर पर टैप करेंगे और यहाँ पर सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर और जो कैप्चा दिया गया है इस कैप्चा को डाल लेंगे और एंटर ओटीपी करेंगे। जैसे ही एंटर ओटीपी करेंगे आपके पास एक ओटीपी आएगी, जिस ओटीपी को आपको एंटर ओटीपी के बॉक्स के अंदर डाल लेना है और उसको ओटीपी को वेरीफाई कर देना है। जैसे ही इस ओटीपी को आप वेरीफाई कर देते हैं तो आपका ये प्रोफाइल आएगा, जहां पर आपका अगर पहले से ही voter id card बन चुका है तो I have epic number को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर अपने पुराने voter id card का नंबर डाल देंगे। फिर ईमेल address डाल देंगे और अपना अपनी पसंद का एक पासवर्ड क्रिएट करेंगे और वहाँ पर दोनों में कंफर्म कर लेंगे और रजिस्टर्ड करेंगे। जैसे ही आप अपने इस प्रोफाइल को रजिस्टर करेंगे आप यहाँ पर nvsp की वेबसाइट पर रजिस्टर्ड हो जाएंगे और जो रजिस्टर्ड हुए हैं उसी से आप लॉगिन करेंगे। तो लॉगिन करने के लिए यूज़र नेम में आपका मोबाइल नंबर होगा, तो मोबाइल नंबर डाल लेंगे और उसके पश्चात आपने जो पासवर्ड क्रिएट किया था उस पासवर्ड को डाल लेंगे। दिया गया जो कैप्चा है उस कैप्चा को अच्छी तरह से फिल करके लॉगिन करेंगे तो आप इसके अंदर लॉगिन हो जाएंगे। ये देखिए, अब देखिए सेकंड नंबर पर आपके पास एक ऑप्शन है माइग्रेशन टू अनदर प्लेसेस। इस ऑप्शन को चुनेंगे, टैप कीजिए। यहाँ पर सबसे पहले आपने सेल्फ को और दूसरे नंबर पर माइग्रेशन आउटसाइड your constituency को चुनेंगे और नेक्स्ट को चुनेंगे। नेक्स्ट करते ही ये देखिए आपका फॉर्म नंबर सिक्स ओपन हो गया है। यहाँ पर आपका स्टेट ऑलरेडी सिलेक्टेड होता है। अब आपने डिस्ट्रिक्ट को यानी कि ज़िले को चुनना है और यहाँ पर अपनी constituency विधानसभा के नाम को चुनेंगे और जैसे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन को चुन लेना और यहाँ पर ये देखिए यहाँ आपने अपना नाम लिखना है, हिंदी में अपने आप टाइप हो जाता है। यहाँ पर अपने रिश्तेदार यानी कि जिनसे रिलेशन है उनका नाम लिखना है, जो कि आपके पिता या आपके हस्बैंड हो सकते हैं। अगर वो आपके पिता या हस्बैंड है तो यहाँ पर चुन लेंगे कि आपके हस्बैंड है या पिता है ये। यहाँ पर आपने अपनी एज को फिल कर देना कि आप कितनी एज के हो चुके हैं, अपने साल और महीने को चुनेंगे कि कितने महीने के हो चुके हैं। अब आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेना है। इसके पश्चात कि आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, ये पहले से भरी हुई होती है क्योंकि आपके पहले voter id card में ये ऑलरेडी थी। अब आपने अपने जेंडर यानी कि लिंग को भर लेना है कि मेल फीमेल। ये भरने के बाद अब आपने अपने वर्तमान पता यानी कि प्रेजेंट address को फिल करना है। यहाँ पर आपका गली नंबर, हाउस नंबर, स्टेट आदि होता है तो अपना हाउस नंबर फिल कर लेंगे, गली नंबर फिल कर लेंगे, आपका विलेज या शहर जो भी है उसको फिल करेंगे। उसके पश्चात आप अपने डाकघर यानी कि पोस्ट ऑफिस जहाँ भी लगता है उसको फिल करेंगे और अपना पिन कोड भर लेंगे। पिन कोड भरने के बाद अगर आपका परमानेंट और प्रेजेंट एड्रेस सेम है तो सेम कर लेंगे, वरना अपना अलग अलग फिल कर लेंगे। यहाँ पर आपको अपने पुराने voter id card की संख्या को भर लेंगे और नेक्स्ट पर अपने रिलेशन यानी कि पिता या पति के voter id card का नंबर डाल देंगे। नेक्स्ट पर चलेंगे तो यहाँ पर आप अपना ईमेल आईडी, ये वैकल्पिक यानी कि ऑप्शनल होता है तो भर लीजिए, ना चाहे तो मत भरिए। यहाँ पर आपने अपने मोबाइल नंबर को भरना है। नेक्स्ट स्टेप जो है वो है अपलोड का। आपको अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं जैसे फ़ोटो, एज प्रूफ और एड्रेस प्रूफ। सबसे पहले हमने अपने फ़ोटो को अपलोड करने के लिए उसको सिलेक्ट करना, प्रीव्यू करेंगे। अब इसको प्रीव्यू करने के बाद सेव करेंगे और अपलोड हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा आयु का प्रमाण यानी कि एज प्रूफ। एज प्रूफ के लिए आप आधार कार्ड को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, तो उसको आधार कार्ड को अपलोड कर लेंगे। आधार कार्ड को अपलोड करने के बाद यहाँ पर बताना पड़ता है कि आपने कौन सा डॉक्यूमेंट अपलोड किया है एज प्रूफ के लिए। नीचे आएंगे तो आयु यहाँ पर लिखा हुआ पता प्रमाण यानी कि एड्रेस प्रूफ के लिए आपने अपना कौन सा डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। लिस्ट में देखकर आप अपलोड कर सकते हैं। ये देखिए आपकी लिस्ट के अंदर कौन-कौन से डॉक्यूमेंट है जो आप अपलोड कर सकते हैं एड्रेस प्रूफ के लिए। डिक्लेरेशन है, डिक्लेरेशन में यानी कि घोषणा के अंदर आपने अपने गांव का नाम लिखना होगा। यहाँ पर अपने गांव का, विलेज का या शहर का नाम लिख लेंगे। अब इसके पश्चात अपने स्टेट का यानी कि राज्य का नाम चुनेंगे कि आपका स्टेट कौन सा है, उसको सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आपने अपने डिस्ट्रिक्ट यानी कि ज़िले का नाम लिखना है कि कौन सा डिस्ट्रिक्ट है। यहाँ पर आपने अपने उस डेट को भरना है जिस डेट से आप उस स्थान पर रह रहे हैं, तो वो डेट चुन लेंगे और डेट चुनने के पश्चात यहाँ पर इस सेकंड ऑप्शन को चुन लेंगे और यहाँ पर अपने उस एड्रेस को फिल करेंगे जो जिस एड्रेस पर आप पहले voter id card बनवा चुके हैं। तो voter id card में चेक कर सकते हैं कि आपका पहले वाला एड्रेस क्या था। उस एड्रेस को voter id card में अच्छी तरह से चेक करने के पश्चात यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप अपने एड्रेस को फिल कर लेंगे। यहाँ पर आपने अपने स्थान का यानी कि जिस स्थान पर आप रह रहे हैं अभी वहाँ पर उस स्थान को भर लेंगे। डेट भरी हुई होती है, कैप्चा को भर लेंगे और जैसे ही आप कैप्चा भरेंगे उसके बाद आपने अपने फॉर्म को एक बार रीचेक कर लेना है। अब इसको हमने सबमिट कर देना है और जैसे ही सबमिट होगा ये देखिए आपके पास आपका सक्सेसफुली रजिस्टर्ड होने के बाद आपका एप्लीकेशन रेफरेंस आईडी आ गया। इसको आप फ्यूचर में अपने एप्लीकेशन के स्टेटस को चेक कर सकते हैं कि बना या नहीं।